ऐसा क्यों होता है कि अलका जी जिस पार्टी में होती हैं उस पार्टी के लोगों को लगता है कि ऐसा ना हो कि फिर कहीं चली जाए? आम आदमी पार्टी में आपका जितना स्टे रही आप जितने दिन पार्टी में, उस अनुभव को और आज congress को, दोनों को अगर कंपेयर करना चाहें तो क्या कहेंगी?
देखिए आपका सवाल नहीं, देखिए आप जो सवाल है ना, ये आपका सवाल गलत है। अलग पार्टियों में मैं 18 साल की थी जब दिल्ली विश्वविद्यालय छात्र संघ का चुनाव लड़ा NSUI से। मैं लगातार 20 साल सिर्फ congress में रही। congress की विचारधारा कभी ना तब छोड़ी थी, ना तब छोड़ी थी जब पार्टी से आई। भाजपा में नहीं गई आज तक। ये मेरा अगर 30 साल का राजनीतिक सफर है, 30 साल का, सो ये गांधी की विचारधारा पर सत्य और अहिंसा को समर्पित रहा है और उस विचारधारा जो गोडसे की हिंसक नफरत वाली जाति धर्मों पे बांटी, उसके खिलाफ लड़ती रही हूँ। आंदोलन हुआ था रामलीला मैदान में, अन्ना हजारे और इस सब आंदोलन में चली गई थी। आंदोलन के बाद लगा दिल्ली बदलाव चाहती है, मैं उस बदलाव में शामिल हुई। लेकिन उसके बाद जब लगा कि आगे का सफर कहीं ना कहीं समझौते हो रहे हैं, अब सत्ता ही सब कुछ हो गई है, जन लोकपाल, स्वराज, ये सब अब नहीं दिख रहा है, तो अपनी सरकार थी, सत्ता थी मेरे पास, विधायक थी, सब छोड़ के वापस अपनी विचारधारा, अपने congress को ताकत देने के लिए जीरो से संघर्ष शुरू किया और 5 साल में आज मैं उस विश्वास को जीत पाने में कामयाब हुई कि आज मैं भारतीय राष्ट्रीय महिला congress के राष्ट्रीय अध्यक्ष हूं।
तो क्या आम आदमी पार्टी और अरविंद केजरीवाल दिल्ली के लोगों के साथ धोखा कर रहे हैं?
नहीं, मैं ये नहीं कह रही हूं, बट हाँ, उन्होंने जो वायदे रामलीला मैदान में किए थे, वरना एक टाइम पर 2014 में वो 400 से अधिक सीटों पर पूरे देश में लोकसभा लड़े थे और आज नहीं। क्यों? क्योंकि आपने जन लोकपाल का, स्वराज का नारा, संविधान, एक परिवार एक टिकट होगी, लेकिन आज एक ही परिवार में विधायक भी है, सांसद भी है, पार्षद भी है, परिवारवाद भी है, और आपने बहुत से समझौते कि घर नहीं लेंगे, गाड़ी नहीं लेंगे, तनख्वाह नहीं लेंगे, बंगला नहीं लेंगे, सब कुछ हो रहा है आज। तो बात यह है कि अब ठीक है, वही हम कहते थे कि ये राजनीति की सच्चाई है, इसके बिना आप नहीं चल सकते हैं। आपको गाड़ी घोड़ा चाहिए अगर लोगों की सेवा करनी है। तो उस समय जो वो बातें करते थे वो खुद ही लागू नहीं कर पाए और आज समझ रहे हैं कि अगर मैं भी सांसद बनती हूँ तो मेरे घर में आप ज्यादा से ज्यादा 15 लोगों को बिठा के बात कर सकती हैं, लेकिन जब आप चुन कर आते हैं, जनप्रतिनिधि 20 लाख मतदाता है चांदनी चौक का, तो मैं अपने घर में नहीं, फिर आपको जो सरकारी आवास है वो आपको लेने ही होंगे, अपने लिए नहीं, लोगों को मिलने के लिए।
लेकिन उनका बंगला तो विवादों के घेरे में ही रहा है।
मैं फिर वही कह रही हूँ, जो कहते थे कि हम सरकारी VIP गाड़ी बंगला नहीं लेंगे, वो आज बंगलों को लेते भी हैं और उसमें करोड़ों रुपया करदाता का खर्च होता है। तो स्वाभाविक है, लोकतंत्र है, सवाल तो उठेगा, सवाल उठा भी, जवाब उनको देना था, उन्होंने कुछ जवाब दिए भी। अब जनता संतुष्ट है, जनता नहीं संतुष्ट, आने वाला समय बताएगा।
आने वाले समय पर एक सवाल और होता है कि राहुल गांधी जब भी कैंपेन करते हैं तो बीजेपी एक आक्रामक रवैया अपनाती है कि वो सीजनल हिंदू हैं, मंदिर तब जाते हैं जब चुनाव आते हैं। आप कैसे देखती हैं?
देखिए, आपने जो भी सवाल पूछा भाजपा की तरफ से, यही सवाल धर्म को लेकर, निजी आस्था को लेकर, क्यों?
भाजपा सत्ता में है ना, डबल इंजन की सरकारें हैं ना, क्यों भाजपा की तरफ से बेरोजगारी पर सवाल या जवाब नहीं आता जब हम सवाल पूछते हैं?
अच्छा, आपको लगता है कि जो 400 पार बीजेपी बार बार कह रही है कि एनडीए आएगी, ये सिर्फ एक जुमला जैसा शब्द रह गया है या फिर इसमें कोई रियलिटी भी है या अचीवेबल भी लगता है?
सो ये भी एक जुमला है, क्योंकि लोगों को पता ही आ नहीं रहे। करोड़ों रुपए विज्ञापनों पर, आप कहीं भी देश में चले जाइए, करोड़ों रुपया विज्ञापनों के ऊपर, हवाई जहाज, airport, railway station, radio, FM, TV, अखबार, कुछ खोलेंगे, एयरपोर्ट पे भी बैठे होते हैं तो सिर्फ मोदी का चेहरा दिखना चाहिए और किसी का नहीं, टीवी खोलो सब। सो ये सब करके वो कहते हैं ना, कबूतर जो है सामने, कहते हैं पता नहीं बिल्ली को देखकर आंख मूंद लेता है तो उसको लगता है बिल्ली है सामने नहीं है। इसीलिए जो खतरा है उससे प्रधानमंत्री जी आपने आंखें मूंद ली हैं और आप सोच रहे हैं कि आपके करोड़ों रुपए के विज्ञापन और पूंजीपति मित्र जिन्हें आपने देश की संपत्तियां बेची हैं वो आपकी कुर्सी बचा लेंगे। नहीं, ये किसान एक कुर्सी का पहिया देश का किसान है, दूसरा कुर्सी का पहिया देश का बेरोजगार पढ़ा लिखा नौजवान है, तीसरी इस देश की आधी आबादी हमारी जो है, चौथा जो है इस देश का लोकतंत्र जैसे कहते हैं मीडिया अभी भी हैं, बहुत हिम्मत दिखा रहे हैं। तो ये कुर्सी के जो चार पहिए हैं, है ना, ये जब तक मजबूत रहते हैं सत्ता कुर्सी बनी रहेगी, जब ये हिल जाएंगे तो आपकी सत्ता जाएगी और ये जा रही है।
क्या राहुल गांधी अगले प्रधानमंत्री के उम्मीदवार हैं?
देखिए, मैं फिर कहूंगी, इंडिया अलायंस में ये तय हुआ कि हम सबसे पहले चुनाव में जाएंगे, हमारी सीटों का कौन कितनी सीटों पर लड़ेगा, कौन सी सीटों पर लड़ेगा तय हो चुका है। चुनाव में हम जा रहे हैं, स्वाभाविक है सब अपना अपना नंबर लेकर आएंगे। इंडिया अलायंस की फिर एक बड़ी बैठक में स्वाभाविक रूप से ये तय हो जाएगा कि congress की तरफ से कौन होगा या अगर दूसरी पार्टियों में, क्योंकि देखेंगे उस समय क्या चर्चा होती है।
हाल ही में बहुत सारे नेताओं ने congress छोड़ी है, अशोक चौहान हो, मिलिंद देवड़ा हो, जो पुराने बड़े नाम माने जाते हैं। कुछ नाराजगी कमलनाथ जी को भी थी। आपको लगता है कि इससे पार्टी को नुकसान हो रहा है या पार्टी को कोई करेक्टिव मेजर लेना चाहिए जो कि बहुत ज़रूरी है, या देर हो गई है?
मैं आपको कहूँ, चुनाव से जस्ट पहले ये जो है, आप 5 साल 10 साल चुप रहे, भाजपा के खिलाफ लड़ते रहे congress में, लेकिन जस्ट चुनाव से कुछ दिन पहले आपके ये फैसले ना congress को कमजोर कर सकते हैं ना किसी को ताकत दे सकते हैं।
अलका लांबा से मेरा आखिरी सवाल, congress को कितनी सीटें आएंगी इस बार देश में इलेक्शन में?
देखिए, मैं फिर कहूंगी, भाजपा की तरह जुमला नहीं, 400 पार 500 पार वाली बात है ना, लेकिन सच्चाई तो ये है कि आज का जो रिकॉर्ड है वो congress के नाम है, श्री राजीव गांधी जी के नाम है। 1984 में 403 सीटों का रिकॉर्ड ना कोई तोड़ पाया है ना कोई तोड़ पाएगा, मुझे जहां तक आज के हालात में लगता है। और इंडिया अलायंस की सरकार 24 में बनेगी, ये मेरा पूरा विश्वास है। और इसे बनाने में देश की आधी आबादी सबसे बड़ी भूमिका हमारी जो मतदाता महिलाएं हैं वो निभाने जा रही हैं।
बड़ा अद्भुत कहा उन्होंने। वो हिंदी में कहते हैं ना कि तेल देखिए तेल की धार देख रही हो और चुनाव के समय वोटरों का वार देखिए। फिलहाल कैमरा पर्सन हेमंत कुमार सूद और मनोज कुमार अधिकारी के साथ मुझे Manogya Loiwal को दीजिए इजाजत। खबरों का सिलसिला ABP news पर जारी है।
ABP news आपको रखे आगे।